Hello student, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों आज ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई है और आज आपको पता होगा जो CUET की करेक्शन विंडो ओपन होने वाली है। I hope आप सबने इस CUET का फॉर्म है वो अच्छी तरह से भर दिया होगा, लेकिन भाई पहली बार आप फॉर्म भर रहे थे CUET का और CUET का फॉर्म आया ही पहली बार था, तो हो सकता है कि कुछ प्रॉब्लम रह गई हो, कुछ वहाँ पर कमियाँ रह गई हों, कुछ गलतियाँ हो गई हों, वो नेचुरल है। ठीक है, पहली बार जब कुछ काम करते हैं तो कई सारी गलतियां हमारे साथ हो सकती हैं। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो, अ, एनटीए है उसने क्या करा है कि आपके लिए करेक्शन विंडो ओपन करी है। ठीक है, आज ट्वेंटी फिफ्थ को ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद क्या-क्या प्रोसीजर होगा मैं उसकी डिटेल वीडियो भी आपके सामने लेकर आऊँगा, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ उसमें हो सकती है, कि आप उसमें क्या-क्या चीज़ें करेक्ट कर सकते हो। तो वो डिस्कस करने से पहले एक बार मैं आपको और बता दूं कि आज ट्वेंटी फिफ्थ है और ट्वेंटी फिफ्थ को अनअकैडमी आपके लिए एक बहुत बेहतरीन ऑफ़र लेकर आया है। क्या ऑफ़र लेकर आया है मैं अभी आपको वो दिखाई देता हूँ, समझा देता हूँ। ठीक है, अनअकैडमी के थ्रू आप अपनी अपनी यू इसकी CUET की जितनी भी तैयारी आपने अब तक करी है उस तैयारी को आप समझ सकते हो, आप अपने आप को जान सकते हो कि कितनी तैयारी आपने करी है। तो इसके लिए आपको फ्री मॉक टेस्ट आपको यहाँ पर करने का मौका मिल रहा है अनअकैडमी की तरफ से। इसके लिए कुछ आपको चार्ज नहीं करना, बस आपको सिर्फ क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में जो लिंक्स हैं उन लिंक्स पर जाना है। लिंक्स पर जाके उसमें एक कोड आपको मिलेगा, ठीक है, वो कोड आपको डालना है। कोड मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, तो वो कोड आपको लिखना है अमित गौड़ टेन। इस कोड से जब आप एक्सेस करोगे तो आपको यहाँ फ्री टेस्ट अटेम्प्ट करने का एक मौका मिलेगा, एक फ्री टेस्ट आपको मिलेगा। और इस फ्री टेस्ट को करने के बाद इसकी जो रिपोर्ट होगी, इसका जो रिजल्ट होगा वो आपको भेजा जाएगा कि आपका स्कोर क्या रहा, कैसी आपकी परफॉर्मेंस रही, ताकि आप ये समझ पाएँ कि आपकी जो तैयारियां हैं वो कितनी चल रही है, कितनी अच्छे तरीके से चल रही है और क्या-क्या अभी और करने की ज़रूरत है। तो ये जो टेस्ट होने वाला है, जो CUET language and general test जो होने वाला है ट्वेंटी May को आज सुबह दस बजे ही टेस्ट होने वाला है। तो इसके लिए आप जल्दी से जल्दी अपने आप को इनरोल कर लें। इनरोल करने के लिए सिर्फ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, जब आपसे कोड मांगा जाएगा तो अमित गौड़ टेन आपको भरना है बस। ठीक है, उसके अलावा जो CUET science या CUET commerce या CUET Humanities जिसका भी आपको टेस्ट देना है, ये सारे टेस्ट आपके होने वाले हैं, अ, दोपहर को दो बजे। तो ये भी आज ही होने वाले हैं ट्वेंटी फिफ्थ को। तो ये आज तक का ही मौका आपके पास है, तो इसलिए इस मौके को बिल्कुल भी हाथ से मत जाने दो। एक फ्री टेस्ट अटेम्प्ट करके देखो, अपने आप को जज करके देखो कि आपकी CUET की प्रिपरेशन कैसी चल रही है, कितनी अच्छी चल रही है। ठीक है, अब रही बात जो CUET की जो करेक्शन विंडो है, अगर हम उसके बारे में बात करें तो यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको करेक्ट करने को मिल सकती हैं। ठीक है, क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमें करेक्ट करने को मिल रही हैं।
देखिए, सबसे पहले अभी ये सारी बस पॉसिबिलिटीज़ है, मैं बता रहा हूँ, बाकी जो करेक्शन विंडो ओपन करेगी इसमें थोड़े बहुत चेंजेस भी हो सकते हैं कि आपने जब आपने फॉर्म भरा होगा तो फॉर्म भरते समय बाकी बहुत कम चांसेस होते हैं कि आप इसमें गलती करो कि आपका जेंडर क्या है। तो लेकिन फिर भी कई बार क्योंकि जल्दबाजी में हम फॉर्म भर देते हैं, कई बार कुछ चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो गलत नहीं होनी चाहिए लेकिन वो गलत हो जाती हैं, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि आपका ठीक भरा गया है नहीं भरा गया। एड्रेस एंड सिटी, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब वैसे तो सब कुछ ऑनलाइन कम्युनिकेशन है, लेकिन जहाँ तक डॉक्यूमेंट्स की बात होती है, आपके डॉक्यूमेंट्स में जो भी आप चीज़ें डाल रहे हो वो सब बिल्कुल ठीक डालनी है आपको। तो आपका कम्युनिकेशन एड्रेस क्या है, कौन सी सिटी है, ये सब आपको बिल्कुल ठीक डालना है। क्वालिफिकेशन, आपकी जो प्रीवियस क्वालिफिकेशन है वो क्या क्वालिफिकेशन है, क्या आपने उसके अंदर फिल करा है, ध्यान से देखना क्या वो सही है या नहीं है। किस बोर्ड से आपने लास्ट जो अपनी एग्ज़ाम जो पास करोगे, यानी जो ट्वेल्थ का एग्ज़ाम आप पास कर रहे हो, कौन से बोर्ड से या कौन सी यूनिवर्सिटी से पास कर रहे हो, ये भी आपने अगर गलत भरा हुआ है तो इसको आप ठीक कर सकते हो। Year of passing, year of passing यानी इस साल के स्टूडेंट हैं आप या पिछले साल के स्टूडेंट हैं आप, जो भी ईयर ऑफ पासिंग है लास्ट एग्ज़ाम जो आपने पास किया उसकी आपको यहाँ पर ईयर डालना पड़ेगा। एग्जामिनेशन सेंटर बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज़ है। एग्जामिनेशन सेंटर कई बार हम क्या करते हैं, शौक शौक में दूर दूर के एग्जामिनेशन सेंटर डाल देते हैं, चलो यार पेपर देने जाएंगे, घूमने भी आएंगे थोड़ा बहुत, ठीक है। ऐसे हो सकता है बहुत से बच्चों ने ऐसी सोच के साथ डाला हो, लेकिन आप ये समझो कि आप एग्ज़ाम देने जा रहे हो, एक, एक ऐसा एग्ज़ाम देने जा रहे हो जहाँ से आपको आपकी ड्रीम यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलने वाला है, तो मौज मस्ती या घूमना फिरना बाद में फिर कभी कर लेना। अभी कोशिश करो कि आपके घर के पास जो सेंटर मिले आपको वो आप सेंटर ऑप्ट करने की कोशिश करो, यानी जो भी आपकी सिटी है या जो भी आपकी लोकेलिटी है, अगर वहाँ से आपको कोई ऑप्शन मिलता है, अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो दिल्ली के चूज़ करो, अगर आप जयपुर रहते हैं तो जयपुर के चूज़ करो। मतलब ये ना हो कि आप दिल्ली में रहते हो जयपुर का चूज़ करो, चलो यार जयपुर भी घूम आएंगे इस बहाने, तो ऐसा मत करना। एग्ज़ाम देने जाना, सीरियसली एग्ज़ाम देने जाओ, जितना कम से कम टाइम आपका वेस्ट हो ऐसा सोच के जाओ। मीडियम ऑफ पेपर आपका क्या रहने वाला है, कौन सी लैंग्वेज में आप पेपर देने वाले हो, ये भी आप चेक कर लेंगे। उसके बाद सब्जेक्ट ऑफ द एग्ज़ाम, आपका जो सब्जेक्ट आपने भरे हैं, क्या वो सब्जेक्ट आपने ठीक कम्बिनेशन के साथ भरे हैं। अगर आपको उसमें कुछ चेंज करना है, अगर आपको यूनिवर्सिटीज़ में कुछ चेंज करना है, अभी जो कल भी मैंने आपको latest update में बताया था कि जो नाइन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं वो सीयूटी की लिस्ट से अभी हट गई हैं, अगर आपने वो ऑप्ट कर रखी है तो वो आप चेंज कर सकते हो, उनकी जगह कोई दूसरी यूनिवर्सिटी वहाँ पर ऑप्ट कर सकते हो। तो इसके अलावा भी आप जो और यूनिवर्सिटीज़ में अगर आपने मान लो एक या दो यूनिवर्सिटी भरी है और भरो उसमें, ज़्यादा से ज़्यादा भरो, ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज भरो, ज़्यादा से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ भरो, ठीक है। भरना ही तो है फॉर्म, उसके अंदर क्या दिक्कत है, ठीक है। जितने ज़्यादा कोर्स के लिए अप्लाई करोगे हो सकता है कि जो चांसेस आपका आना है, मान लो जो आपका एक ड्रीम कोर्स है, अगर बाई चांस वहाँ पर नहीं आता, दूसरे कोर्स में आपको एडमिशन मिलता है एक अच्छे कॉलेज में, एक अच्छा कोर्स आपको मिलता है, तो उसमें क्या बुराई है। तो लेकिन आप उसके लिए उस फॉर्म को ज़रूर भरो ताकि, और जो भी करेक्शन आपको करनी है वो करेक्शन जैसे ही करेक्शन विंडो खुलेगी कोशिश करो कि अपना काम करके ख़त्म करो। ये नहीं कि थर्टी फर्स्ट तक का वेट करो या लास्ट में जाके देखेंगे, ठीक है। जब भी आपको टाइम मिलता है कोशिश करो कि जल्दी से जल्दी इस काम को ख़त्म करो। बाकी इसकी मैं करेक्ट पूरी की पूरी वीडियो आपको पूरी एक्सप्लेनेशन के साथ पूरी वीडियो मैं आपको दे दूंगा कि आपको कैसे फॉर्म्स में क्या-क्या चीज़ें करेक्ट करनी है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.